हेलो चिल्ड्रन, कुसुम मैम की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम 3rd class की इंग्लिश की book my book of English का lesson 3rd walking with grandpa के vocabulary part को समझने वाले हैं। और समझने से पहले एक और बात बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और अगर आप मेरे चैनल पर अभी तक नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो देखिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं हम vocabulary part. यहाँ पर है write the members of your family in the boxes given below. नीचे दिए गए बॉक्स में अपने फैमिली मेंबर्स के बारे में आपको लिखना है कि आपकी फैमिली में कौन-कौन से मेंबर्स हैं। One has been done for you, एक आपको यहाँ पर लिखकर दिखा दिया गया है। जैसे देखो बच्चों, ये है फैमिली, है ना, इसमें आपके ग्रैंडफादर रहते हैं यानी कि दादाजी, और उसके साथ आपकी दादी जी भी रहती हैं। तो आपको यहाँ पर लिखना है ग्रैंड मदर। अब आगे देखिए, और आपके यानी कि फादर भी रहते हैं, है ना, पापा, तो यहाँ पर आपको लिखना है फादर। और रहती हैं आपकी मदर भी फैमिली में, है ना, तो मदर। और यहाँ पर आपको लिखना है, अगर आपकी, आपका कोई भाई है तो आपको लिखना है कि ब्रदर, और अगर आपकी सिस्टर है तो यहाँ पर आपको लिखना है सिस्टर, और अगर ब्रदर और सिस्टर दोनों है तो आपको लिखना है ब्रदर एंड सिस्टर। ठीक है बच्चों, इस तरह से आपको ये सब लिखना है, उनकी स्पेलिंग भी लर्न करनी है। अब सेकंड क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर है rearrange the letters of alphabet given below to make words that you find in the poem. यहाँ पर ये कहता है कि वर्ड्स जो नीचे जो है वर्ड्स दे रखे हैं पोइम से ही आपको ढूंढने हैं और उनके रीअरेंज करना है आपको। ये उल्टे पुल्टे जो हैं वो अल्फाबेट दे रखे हैं, लेटर्स जो हैं लेटर्स उल्ट पुल्ट दे रखे हैं, उसको आपको रीअरेंज करके और एक सही वर्ड्स बनाना है जो पोइम में आपको मिलेगा। तो यहाँ पर देखो ये है टी एस पी ओ, तो इससे क्या वर्ड बनेगा बताओ? हम्म, जो पोइम में भी है, तो आप ढूंढो पोइम में से और मुझे बताओ जल्दी से। हम्म, ढूंढ लिया, क्या है? स्टॉप। तो अब हमें यहाँ पर लिखना भी है एस टी ओ पी। अब देखो एस टी ओ पी बन गया ना स्टॉप। अब इसी तरह से यह है एस ओ एम टी, अब इसको भी ढूंढो जरा, बताओ क्या वर्ड है ये जो इस तरह से उल्ट पुलट दे रखा है। हम्म बताओ, पता चल गया? ये है most, M O S T. तो अब हम क्या लिखेंगे? M O S T, most. अब इसी तरह से ये बताओ बच्चों, R U Y H R. हम्म और मुझे बताओ कि इससे क्या बनेगा। हम्म पीछे देख सकते हो, पोएम में देखकर बताओ कि इन वर्ड्स से अगर हम इनको अरेंज करें तो कैसे करें और क्या वर्ड होगा ये। पता है ये होगा बच्चों hurry, H U double R Y, hurry. तो अब हम इसकी स्पेलिंग लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक है। हरी मीन्स होता है जल्दी, ये आर है। अब यहाँ पर देखो जी ओ why you N ये दे रखा है और मुझे बताओ कि पोएम में से ढूंढकर कि ये क्या वर्ड बनेगा। पता है आपको क्या बनेगा? ये बनेगा बच्चों young, Y O U N G. क्या लिखेंगे? Y O U N G, young. Young means क्या होता है पता है? युवा। नेक्स्ट देखिए, rearrange the following words in alphabetically order. यहाँ हमें नीचे जो वर्ड्स दे रखे हैं इनको अल्फाबेटिकली ऑर्डर में रीअरेंज करना है। अल्फाबेटिकली क्या होता है पता है बच्चों? अल्फाबेट में जैसे कि सबसे पहले कौन सा लेटर होता है? ए, फिर बी, फिर सी। इस तरह से यहाँ पर हमें उनको लिखना है। तो बताइए, ए, ए से स्टार्ट होती है अल्फाबेट, है ना? तो ए से कौन सा वर्ड है? ये रहा आंट। तो सबसे पहले हमें लिखना है आंट, और आंट क्या होती है पता है? चाची। अब ए के बाद आता है बी लेटर, है ना? और बी लेटर से कौन सा वर्ड है? ब्रदर। ब्रदर यानी कि भाई। और फिर हमें लिखना है ब्रदर, और इसकी स्पेलिंग भी याद करनी है, B R O T H E R, brother. Brother means भाई। बी के बाद आता है सी, और सी से ढूंढो कोई वर्ड है क्या यहाँ पर? ये रहा, ये है cousin, C O U S I N, cousin. Cousin यानी कि चचेरा भाई या बहन जो होता है उसको हम बोलते हैं कजन। अब सी के बाद आता है डी। डी है क्या? डी तो नहीं है, डी से बनने वाला वर्ड है ना। और ई, ई भी नहीं है तो इसको छोड़ देंगे। उसके बाद एफ, एफ से बनने वाला वर्ड बताओ शाबाश, है क्या यहाँ पर? हाँ, ये रहा, एफ से है father, F A T H E R, father. Father means पापा, पिताजी, है ना? तो हम उसके बाद यहाँ पर फादर लिख देंगे। और एफ के बाद क्या आता है? जी। जी से भी है क्या? ढूंढो कोई वर्ड है? हाँ, ये रहा ग्रैंडफादर। और ग्रैंडफादर क्या होता है पता है? दादाजी। स्पेलिंग याद करो, G R A N D grand, F A T H E R father. तो क्या बन गया? ग्रैंड और फादर दोनों मिलकर क्या बने? ग्रैंडफादर, यानी कि दादाजी। तो आपको ये ग्रैंडफादर लिख देना है। उसके बाद क्या ढूंढना है आपको बताओ? एच से बनने वाला वर्ड, और एच से वर्ड तो है नहीं यहाँ पर। आई, आई से भी नहीं है। जे नहीं है। के, के से भी नहीं है। एल, एम, एम से मिल गया है ना। एम से है mother, M O T H E R mother. Mother means माता जी। तो अब उसके बाद आपको मदर लिख देना है। उसके बाद बताओ एम के बाद क्या आता है? हम्म, एन, वेरी गुड। अब एन से बनने वाला है कोई वर्ड यहाँ पे? देखो ढूंढो, शाबाश। अब की बार मैं नहीं बताऊंगी, बताओ है क्या? हाँ ये रहा। एन से क्या बना? नेफ्यू, है ना। तो हम लिख देंगे nephew, N E P H E W, nephew. Nephew क्या होता है पता है? भतीजा, यानी कि भाई का जो बेटा होता है उसको बोलते हैं नेफ्यू। अब एन के बाद ओ, ओ से भी नहीं है। पी, क्यू, आर, आर से भी नहीं है। एस, एस से ढूंढो है क्या कोई वर्ड? हाँ, एस से है सिस्टर। और सिस्टर की स्पेलिंग बताओ क्या होती है? S I S T E R, sister. Sister means बहन। तो आपको ये सिस्टर लिख देना है। उसके बाद क्या ढूंढोगे? टी, टी से है कोई वर्ड? नहीं। यू, हाँ यू से हमें मिल गया। यू से क्या बना है बताओ? Uncle. U N C L E, uncle. Uncle means चाचा जी, यानी कि हमारे पापा के जो भाई होते हैं उसको हम अंकल बोलते हैं। तो आपको ये वाला लिख देना है। उसके बाद यू के बाद क्या आता है बताओ? वी, वी से नहीं है। डब्लू, एक्स, वाई, जेड, इनसे जो बनने वाले वर्ड्स हैं वो इसमें है ही नहीं। तो ये वाले सभी वर्ड्स थे और हम आपको सब बच्चों को ये वाले वर्ड्स जो नीचे यहाँ खाली जगह दे रखी है वहां पर आपको ये सब लिखना है।
तो ये सब वर्ड थे, वो आपको खुद लिखने हैं, इनकी स्पेलिंग भी लर्न करनी है, इनके मीनिंग भी आपको पता होने चाहिए, क्योंकि हमारी सभी ये फैमिली मेंबर्स ही हैं, जो फैमिली में जो मेंबर्स होते हैं उन्हीं से रिलेटेड ये वर्ड दिए गए हैं। आपको याद करना काफ़ी ज़रूरी है आपके लिए ये सब। तो बच्चों, आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसी लेसन का ग्रामर पार्ट और उसमें जितनी भी एक्टिविटीज़ आएगी वो सब अच्छी तरह से समझाऊंगी। तो देखते रहिए मेरी वीडियो को और इसी तरह से पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।